अगर आपके लाइफ स्ट्रेस और टेंशन से घीरी हुई है तो इसकी वज़र आपके घर में वासू दोश हो सकता है अकसर लोगों को इस बात का पता नहीं होता वासू शासे के मुताबिक आठ दिशाएं होती हैं जिनका असर किसी के भी जिन्दगी में पढ़ सकता है अगर आप वासू के अकॉर्डिंग सेच होगा तो आपके घर से नेगेटिव एनर्जी दूर रहेंगी कहते हैं कि घर में अगर वासू दोश हो तो हमारे आज़ पास नेगेटिविटी रहती है और ये नेगेटिविटी घर में आप पर किसी भी तरह से असर कर सकती है नहीं रखा तो भी आप घर में कुछ चीज़े लाकर अपने घर को पॉजिटीव बना सकते हैं वासू के को चुपाएं आपकी घर में सुक और सम्भी भी ला सकते हैं वासू के अकॉर्णिंग टुवालिट और किचन कभी भी आमने सामने या फिर एक कतार में नहीं होनी चाहिए अगर ऐसा है तो घर में इस रवस्था को बदलने की कोशिश करें कहा जाता है कि घर के दर्वाजे बाहर की तरफ न खूर कर अंदर की तरफ खुलने चाहिए इससे आपका सभाग घर में पवेश करता है घर में रोज रंगोली बनाना आपके सभागी को आपकी उठीच लाता है घर में मौझूद स्वस्थिक या ओम कचिन घर में पॉजिटिव एनर्जी को लेकर आता है घर में कभी-कभी नमग की पानी से पहुच्छा लगाना चाहिए इससे भी नेगेटिव एनर्जी खत्म होती है ऐसे बहुत से छोटे-छोटे बढ़लाओं से आपके सिंदेगी बन सकती है पॉजिटिव और आप हर तहों की प्रॉब्लम्स को रख सकते हैं खुद से दूर दियो रिपोर्ट जी मीडिया तो अगर आपके वही कोई बिगिरे काम है या काम अटके पड़े हैं आपको बिल्कूल परिशान होने की जुरूत नहीं है, आप हमें कॉल करें और हमारे एक्सप्रण आपके सवालों का जवाब देने कलिए हमारे साथ लगातार बनी हुई है पहली दर्शक हमारे साथ जुड़ गई है शशी हमारे साथ जुड़ी हूई है शर्षी बताईए क्या सवाल है आपका अगले साल अपना जानना चाह रहा है अमरा उनिस सो और सद का जनम है जी वास्तु से जुड़ा क्या सवाल है आपका अमरा सवाल अगला साल कैसा रहेगा जी यह अगला साल कैसा रहेगा ये वास्तु के जरिये कैसे बता पाएंगी पुनी जी उनसे जानते हैं पुनी जी वास्तु का सवाल शायद उतना नहीं था जैंटरिक नहीं था उतना लेकिन फिर भी कुछ अगर आप इने वास्तु के बारे में कुछ गाईज कर पाएं 2017 का पूर नांग का अगर हम मिलाते हैं तो नंबर एक के उपर आ रहा है और नंबर एक जो है ये सूरे को ततिमी जित्तु करता है सूरे इस डिरेक्शन हमारी जो है इसको सिगनिफाई करता है इसलिए जो भी आपके घर के पूरुस की दिशा है अगर आप उसे साफसुत्रा कर लेंगे और कुछ एक ग्रीन कलर की चीज़ें वहाँ पर डेकोरेट कर देंगे ग्रीन प्लांट वहाँ पर रख देंगे तो आपका 2017 में होने वाला जो भी आपके प्रोजेक्ट हैं जो भी आप सोच के चल रहे हैं कि यह यह काम मेर को 2017 में करने हैं और यह पूरे हो जाएं वो वास्तु में वास्तुदोश खतम हो जाएगा और पूरे होंगे तो 2017 आपके लिए खुश हैं लेके आने वाला है चलिए अगले देशर अबाइस साथ जुड़ गई हैं कुसुम सवाल पूछे जी बताइए सवाल पूछे मैं कुशी है कि मैं हमें इस स्वाइट में रख जाते हैं इसके ओपर हमें दो खमाँ का जाते हैं जान लेते हैं पुनीची से पुनीची इन्होंने एक मगान भरे बनान में रहती है उसके ओपर उन्होंने दो कमरे का प्लाट टाइप का बनाया जिसके बाद थोड़ा आच्छा नहीं रहा इनके लिए काफी पॉजिटिव नहीं रहा तो अब यह उसको सेल आउट करना चाहती है दोज़र सेत्रमे नया मकान बनाना चाहती है उसके लिए कर आप इन्हें काइट पर कर पाए अगर आप इस घर को बनाने के बाद से बहुत जादा परेशानी महसूस कर रहे हैं तो आप मंगल यंत्र अपने घर पे स्टाबिद कीजिए और विदिवत कम से कम चालिस तीन उस मंगल यंत्र को लाल रंग की रोली का ठीका लगाईए और मंगल यंत्र के सामने हन्वान चालिस आप पढ़े और अपने मन की इच्छा महाँ पे जरूर अपने मन में लेके ही भादना के साथ पूजा करें तो आपका ये मकान से लॉक्त हो जाएगा चलिए ये तो आपकी परिशानी का हल हो गया लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका कोई कम चाल गलत बन गया या आपने वास्तु के साथ से घर नहीं बनाया और फिर आपको समझनी आ रहा कि आप इस दोश को कैसे दूर करें तो आपको कुछ नहीं करना है हमें कॉल करना है पुनीटी आपके सवालों का जवाब देंगे कविता हमारे साथ जुड़ गई एंगी दर्शा कविता सवाल पूछे मेरा पाती का तहीं जो अपने रहता है मेरा ससुख हर दम बीमार रहते हैं कहीं बाप तो सास्तुर को बज़ेस्टर नहीं होता है चलिए ये सवाल हम पुनीटी जी आगर आपको इनसे पूछना के बारे में घर के तो आप पूछीजे है हाँ अपका घर कौंसा पेसिंग है कौंसा दर्वाज़ा पढ़ रहा है मुख़्े दौर आपका जो है किस किस तरफ पे कविता जी आप आप अँम आजसा जुड़ी हुई है आपके घर का जो मुखेदवार है, जो बाहर जाने का रखता है, वो किस तरह फे हूर पूरव की तरह है, आपके जो घर के अंदर बाथूम है और किचन है, ये किस तारेक्शन में बने इए होईnes पूरव weff से कुमें, जैसे ये आप घर के अंदर प्रुवेश करते हैं, तों आपके बाथूम और टॉयलेट ये सब में किचन इगठे बने हुए है और किचन है किचन है ठीक है आपके घर में क्योंकि बीमारी का बार बार होना और सब लोगों का स्वास्ते चीक नहीं रह रहा है तो ग्रम स्थान को आप साफ कर लीजिए और नौर्थ इस चो कार्णर है इशान कुन वहाँ पे आपका पूजा का स्थान अगर नहीं बना है तो आप वहाँ बना लीजिए और कोशिश कीजिए कि पूजा के स्थान पे एक कौपर की तांबे की गड़वी में जल भरके आप च्थापित करें और रोज उस जल को आपने बदलना है घर में स्वास्त गलाब होना शुरू हो जाएगा चलिए उमीद करते हैं आपके लिए यह जो पाई है बहुत चुटब सो पाई है कुछ इसे मैनत पी नहीं आपको धान से करना है और मिश्य दोर पर वास्तु दोश जो है दूर हो जाएगा एक दर्शक हमारे साब दब चूड़ गए है अपने सवाल भी पूछ जी रोहताई जी अपने सवाल भी पूछ यह जी ठीक है आपको नौर्थ की डारेक्शन में जो उत्तर की दिशा है उसमें कोई दोश होगा जिसके वज़े से हम लोग अन्नेम्प्लाइट रहते हैं या हमारे एक पास कोई भी कारोबार नहीं हो बा आपके डारेक्शन में स्थापित कर लें इससे आपका यह समस्या का समाधान हो जाएगा चल यह दो मीद करते हैं कि परिशानी काहला आपको मिल गया अशोक अगले दर्शक हमारे साथ जोड़ गये अशोक अपने सवाल सुछे आपके डियान रखें कि आपके पीछे कोई भी खेड़ करें या दरवाजा ना हो, पीट की तरफ आपके वाल हो और आपके सामने जो है, सॉलिड वाल आपके पीछी होनी चे और सामने आपने जब बैटना है, तो एक सहरश्वती यंट्र अपने सामने आप प्लेस कर सकते हैं, रख सकते हैं, इसके आपका संसंप्रेशन बढ़ेगा चलि अगले दर्शक हमा एक साथ चुन-चुन जुड़ गए हैं, सवाल पूछे आप हमें सुन पा रहे हैं? आजी, आजी, सुन पा रहा हैं जी, सवाल पूछे अजी, आजी, सुन पा रहे हैं आजी, सुन पा रहे हैं? आजी, सुन पा रहा हैं आप से रिक्वेस्ट है कि आप टेल्विजन सिट की वॉल्यूम कम कर लें, सीधे बात कर लें, जिससे आपको हल मिल पाए ऐसे आप बहतर तरीके से अपनी बात नहीं रख पाएंगे आपके घर के डिरेक्शन के आएमो की द्वार किस तरफ है? पूरब के तरफ है जी पूरब की तरफ है और जो आपका आगे आगन है या सीधे फ्लैट है ये? अच्छा थोड़ी सी बाल कर नहीं है रास्ता है और आपके घर के परेशानी है किस तरफ हैंगे आर्थिक तोर पे आप परेशानी में सूस कर रहे हैं? ऐई पूरब के थे हुआए और गाल भी परेशानी है ये? करें रोशनी का प्रवंद वहां पे मेरे को अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है चलिए तो यह एक बहुत इंपोर्टन बात हो गए क्योंकि अगर आपको भी लगता है कि आपकी घर में पोजिटिविटी नहीं है तो यह बात आप भी अपना सकते हैं यह परिशानी आगर अपने नाम बताएं और सवाल पूछे आप हमें सुन पा रहे है अधि अपने नाम बताएं और सवाल पूछे आप रामकुमार जी अपने सवाल पूछे अब मैं पूछ पा हो मैडम हमारे जर्मेट एतना दे सकमाखे हैं वरकत नहीं हो रही है इनके समय पूछे अपने जी ठीक है कुबेर की दिशा आपकी इसका मतलब है कि बहुत जादा खाराप स्थिती में है और कुबेर की दिशा नौर्थ होती है उत्तर के दिशा को आपको थो तो उसको आप इमिजेटली मतलब अभी उसको हटा दें और कुबेर यंत्र और साथ में वहाँ पे नीले रंग की वाल्ट को भी डिस्टेंपर करके आप उस थिती को सुधर सकते हैं चली ठीक है भागी रात अगले दर्श्वक हमाईर साथ अब जुड़ गये हैं अपने सवाल पूछे जी सवाल पूछे जी सवाल पूछे बिमारी है आपको उश्वास के संबंदी परिशानिया है ठीक है तो आपके किछन किस दारेक्शन में आपको नही है तो आप एक काम किजिये घर के अंदर या उपना मंदीर अगर नहीं बना है तो वहां बना लिगे अगर वहां लेडियों मतलब पहले से बना हुआ है तो आप एक चीज़ जरूर ध्यान रखें कि वहाँ पर जरूरत से ज़्यादा मुर्दिया ना हूँ चलिए ये एक चोटा सवफाय आपके लिए था अगर इशानकोर में आपने मंदिर नहीं पनाया तो आपको बनाने की जरूरत है और खास वास ध्यान रखें पुनी जे अगर बात करें नॉर्मली जैसे बहुत से दर्शन चुटे है उनको ये बहुत समस्या रहती है कि मंदिर कहां रखें आप इशानकोर का जिकर कर रही है तो बहुत से लोगों को शायद ये ना पता हो कि इशानकोर क्या है एक बार चाहेंगे है कि हमारी दर्शन के लिए आप उन्हें समझाएं कि किस सिरेक्शन में रखना होता है मंदिर और क्या कुछ धिहान रखना चाहिए जिससे कि कोई वास्तु दोश ना हो सब कुछ अच्छा रहे खरने फटरपूरफ की दिशा ये इशानकोर कहलाती है और इशानकोर का स्वामिक रहा है वो गुरू है गुरू कहते हैं लिए कि गुरू के बिना कभी भी सद्गती नहीं होती तो गुरू को अगर अपने स्थान पे रखा जाए, मंदिर को अगर इशानकौन में ही बनाया जाए तो अपने घर के अगर बाकी दोश होंगे, वो भी पूरी तरह से उन दोशों का परिहार हो जाता है अपने आप वो दोश खतम होने शुरू हो जाते हैं दूसरे चीज़ अगर हम मंदिर बनाते हैं तो एक तो मंदिर की दिशा के साथ साथ में उसे जरूरत से ज़्यादा अधिक से अधिक मूर्तियां ना रखें हो सके तो उसको बहुत कम मूर्तियां हो और उतनी हो जिनकी हम साथ संभाल कर सकें क्योंकि सफाई का ध्यान र惹ना सामजबसे जो है पंच तत्तों में ये हर जगे पे ही घर के हर कोने के लिए बहुत जरूरी है अगर हम पंच तत्तों का ध्यान नी रखते हैं अगरमेन बेतर्तीत तरीके से हम इशान को भारी भरकम कर देते हैं तो ये भी हमारे लिए वास्तो दोश की स्थिती लेके आजाता है शली तो आपके लिए ज़रूरी जानकारी हो गई अगरे दर्शक अब हमारे साब जो गए हैं अपने नाम बताएं और सवाल पुछें नेतराम जी बताएं नेतराम जी अपने सवाल क्या है जी बताई ये खुली जगह है इसमें पूरे उत्तर की तरफ टेटीस वाई शुट में लर बना हुआ है जी और इसका दरवाजा मेंगेट गरा हो दक्षन की तरफ है ठीक है तो जो भी आते हैं रिष्केदार भाईबन दो कि में दक्षन की तरफ हो गया तो नहीं होना तो ये ठीक है आप इसका अपको दक्षन की तरफ दौर बनने के बाद से किसी तरह की कोई परेशानिया या समझ से आई है अच्छा इस घर के बनने के बाद से परेशानिया बढ़ी है आपकी तो आप एक तांबे का स्वास्थिक का चिन मुखे दौर पे लगा लें इससे आपकी परेशानिया समधान अपने आप हो जाएगा चली बोगर आपकी भी कुछ समस्या है तो आपके में कॉल करें हमाई नंबर्स लगातार चली बीश्टीन पर फ्लाज चुर रहें अगले दर्शक आप हमारे साथ चुर गए है अपना नाम बताएं उस सवाल पूछे अलो जी बताएए नाम बताएए अपना मेरा नाम जर्ला है वैश्टीनो ठीक है अपना नाम आपने बताएए आप सवाल भी पुछे अच्छे मेरे ना गर में बहुत कमाते हैं लेकिन बरकत नहीं होती ही क्या बात है पुनीडी से जानेते हैं पुनीडी बरकत नहीं होती ही इनके घर में जब कि कमाई काफी ज्यादा है आपका वाई अवे कोन खुला होगा क्योंकि नौर्थ वेस्ट नौर्थ वेस्ट जो होता है उत्तर और पस्चिम की दिशा इसमें जब भी कोई दिशादोश होते हैं तो घर में पैसा आता तो है लेकिन वो टिकता नहीं है या बहुत गलत तरीके से वो खर्च हो जाता है ये वास्तु दोश दूर हो जाएगा और सब कुछ आपके लिए अच्छा और बहतर होने वाला है अपसे पुनी जी लगाता है हमां ऐसा स्टूडी में मौजूद हैं आपके सवालों का जवाब दे रही हैं चलिए अभी जब तक कॉल नहीं आ रहा है तब तक उन्से और कहीं जाती है कि किचेन अगर सही डिरेक्शन में होता है तो सब का अश्वास अच्छा रहता है आगी बढ़ते हैं सब कुछ बढ़ियां रहता है तो किचेन किस डिरेक्शन में होना चाहिए और अगर उन लोगों की बात करें अगर उन्होंने गले डिरेक्शन में बना लि साउथ इस डिरेक्शन को सबसे उत्तम माना जाता है किचन के लिए और सेकेंड बेस्ट ऑप्शन जो होता है वो है उत्तर पश्चिम की दिशा आपके वास अगर ये दोनों ही दिशाओं में किचन नहीं है और आप किसी भी तरह की समस्याओं को महसूस कर रहे हैं तो आप कैस में इवनिंग जब संद्याकाल होता है एक केंडल आप चला सकते हैं ये आपके किसी भी डारेक्शन में बने हुए किचन के वास्तुदोश को खतम कर देगा शलिए ये तो एक किसमी जानकारी हो गए अब तंजे जुड़ गया है माईफातिक दर्शक तंजे सबाल पूचि करजा बहुत है करजा बहुत है चलिए आपके घर के दशा और दिशा के बारे में पुनीट शायद कुछ जानकारी चाहेंगी इस सवाल का जवाब देने के लिए पुनीट का रुख कर लेते हैं आप बताईए कि आपका साउथ हिर्ट डारेक्शन जो है दक्षिन और पूर खरलगे चलिए के स्तिति में इसके लिए घर में जो पानी की दिशा होती है ना वाटर है टैंक जो सिर के उपर चट के ओपर जो पानी की टंकी रखी जाती है वह किस दिशा में बटी होगी उस में कोई नश्य जरूर घर चैजा कर लेंगे तो आप का कर्जT उतर ची बननी शुरू हो जाएगी, आपके पास आमदनी के जरिये आने शुरू हो जाएगे, तो सबसे पहले ये देख लीजिए कि आपकी जो च्छत के उपर पानी की टंकी रखी हुई है, वो कहीं पे नौर्थ की तरफ तो नहीं है, उत्तर की दिशा में तो नहीं है, अगर वहाँ है तो उसको आपको हटाना पड़ेगा, और साउथ वेस्ट, दक्षिन पस्चिम की तरफ छट के उपर वाटर हेट टैम को आप लेके लगा लेए, चलिए, शाद यहीं वज़़ा थी कि आपके एक कल्जाब बहुत जादा हो गया था, हमाई से तक ले दर्शिक चुड़ गया है, क्या नाम है आपका और अपना सवाल भी पूछे, आप हमें सुन पा रहे हैं, आप हमें सुन पा रहे हैं, आप हमें सुन पा रहे हैं, आप मेडम, जी अपना नाम बताईए और सवाल पूछे, जी पुनी जी से जान लेते, पुनी जीन के सवाल कर जवाबते, आपको कोई भी ही काम नियुक्ता है? कोई भी काम, मतलब चाहे कारोबार का हो, नौक्री का हो, घर का हो अगर आपके हर ही काम बें रूकापते आरी है तो आप फ़्द से पहले ये घर के अंदर जाके देखिए कि कितने बर्तन जो होते हैं जो चीनी मिटी के बने होते हैं कहीं वो तो नहीं टूटे हुए रख्यों हैं या जो कांच के बर्तन हैं उनमें कोई जरा रहे हैं तो नहीं है या कोई ऐसी चीज़ हैं जो आपने बहुत ज्यादा इकटी करके रखी हैं कबार की तरह सब से पहले उन्हें अपने घर से निकाल दीजी शायद ये वज़ा थी क्योंकि हो शकता है कि टूटी-पूटी रखने टूटी-पूटी चीज़े रखने से कही निगेटिविटी आती है क्या ऐसा वाकई है अपनी जी टूटी-पूटी चीज़े नहीं रखनी चाहिए वास्तूदोश की ही स्थितिया बनाते है चलिए ये बहुत चोड़ी सी चीज़े इसका आपको ध्यान रखना है क्योंकि अगर वास्तूदोश नहीं भी होगा तो ऐसी स्थितिया बन जाएंगी कि वास्तूदोशा आएगा और ऐसे में आपके लिए थोड़ी मुश्किलियां पर हो सकती है अनू जुड़ गए अंगले दर्शक हमारे साथ अनू अपना सवाल पूछे आप हमें सुन पा रहे हैं अनू आपके आवास बहुत दीमी आ रहे हैं अनू थोड़ा सा तेज़ बोले काम में आपकी बरकत कैसे होगी चलिए पुनी जी से जान लेते हैं पुनी जी बताएं आप किस तरह का काम कर रही है अनू जी क्या आप हमारे सा कभी पर जुड़ी हुई है आप किस तरह का काम करना चाहती है आप शॉप खोलना चाहती है आप शॉप खोलना चाहती है पुनी जी बताएं ठीक है आप अपना नीजी वेट साइक करना चाह रहे हैं और आपको अपने घर में उत्तर की दिशा को ही सापसुत्रा करना है हो सकता है कि वहाँ पे या तो कोई मतलब गंदगी रखी हो उसको आपने रिमूब करना है अगर वहाँ पे कलर आपकी दिशा के विपरीत है मालों की उत्तर की दिशा में लाल रंग का बहुत जादा प्योग किया गया है तो उस रंग को बदलना होगा वहाँ पे आपको हल्का नीला रंग इस्तमाल करना पड़ेगा ताकि आप जो भी कारोबार करने के लिए सोच रहे है उसको करने के काबिल हो पाएं सक्षम हो पाएं चली अगले दर्शुक रंग विलास हमारे तार चुड़ गया है अपका सवाल पूछे रंग विलास अब हमें सुन पा रहे हैं अजी सवाल पूछे अजी मेरा मकाम पक्तिली साम के दवार है मरकां का जी मगाम का पक्तिली साम अजयत है बिल्कुल अजी अजी अपको किसी तरह की महां पर परिशानी महसूस हो रही है या कोई अजी माडम जज़त्तन आ लिया है लोग की मरमिकी शरगों की विल्क ज़त्रती है तेक है पस्चिम दिशा के द्वार के ओपर आपको एक तो घोड़े की नाल जो होती है उसको आपने लगाना है यू शेप में लगाना है और दूसरा हर शानीवार के दिन आपने कोशिश करने है कि पीपल को जल दे पाएं तो आप जिसकी दिशा दोष के वज़े से पीडित हैं वो दिशा दोष का जैसे समाधान होगा वास्तो दोष अपने ठीक होना शुरू जाएगा शेली अगर दिशा दोष आपके यहां भी है तो परिशान मत होई है आपको तमाम चीज़े आँज बताई है पुनीजी ने उनका ख्याल रखे हैं खासवाथ हमने किचन और इशान कोर्सी जुड़ी जानकारिया भी उनसे नहीं कोशिश किये जानने के घर में कैसे सुख समय भी रह सकती है सुनीजी आपको बहुत शुक्रिया इंतमाम जानकारियों को देने के लिए और हमारे कॉलर्स का जो सवाथ है उसका हल करने के लिए जैने इसे के साथ आज की खास पेशकश में इतना ही आपसे इजादत लेने का वक्त हो गया है हम फिर हाज़र होंगे आपकी समस्याओं का हल लेके तब टकले बाबाए भगवान हर जगर मौन्यूद रहे इसलिए उन्होंने समा को बनाया और उसकी मंता के साथ प्रकृति की सौनिता हर शिशो को मिले इसलिए हमने शिशो केर बनाया पतंजली शिशो केर मसाज ओय में बसते हैं प्रकृति मा के गुर जैसे सरसू, बादाम, सूर्य मुखी, जोजोबा, कैमो माई और काउज में एक साट आपके प्यास जितना कोम, वो शुन, अब अपने शिशो को दीजे प्रकृति मा का पोशन, पतंजली शिशो केर में प्रकृति मा से मा तक और जानता हूँ कि मुझे प्रोटेक्शन की ज्यादा जरूरत है जब भी मौसम बदलता है, सर्दी आती है, तो मैं बिमार पढ़ सकता हूँ इसलिए डाबर चवन प्रकाश, सिर्फ दो चम्मच रोज, और बिमारे की नो टेंचिन आपके शहर के खर बड़ी खबार, पिर रिकुमबया पार, दिशी स्पिष्टी, दो पहर एक बचे वास्तविहार के हर चौन शिफ में, अपना मॉल, दिल्ली हार ना डिस्ट्रिब्यूटर्स, ना रिटेलर्स, बाजार घुंगुं के खरीदने का ना है धंजर विशत्तरी शॉपिंग के संग, अंतराष्ट्रिय एडवेंट्र राइट का मज़ा, दिल्ली हार्ट के साथ वालिटी का वादा, किफायती, स्यादा, दिल्ली हार्ट, फैक्ट्री से सीधी आप तक नहीं, नहीं, इससे नहीं मेरा आगया वही हा निकारेट डितर्जिन मेरा दुर रंग ही उग दया मेरे ते रेशे भी दिखेर गया मैं कदम भी नहीं रखूंगा बस बस, आप दरने के कोई बात नहीं अब मैं ले आई हूँ पतांजली हर्बल वाशिंग पाउडर और तिखिया जिसने है नीन और दीवों के प्राक्रतिक गुण जो करे बैक्टेरिया का सपाया और दे हाथों को सुदक्षा तो अब मिलेगी सपेदी, तुम्हारा रंग निखरेगा और दाम भी कम लगेगा कपड़े हाई दिन न्यू पिंच प्रस्तुत करता पतंजली कच्ची गानी सरसों का तेल खाएं मिलावत के जहर से अपने परिवार को बचाएं और आक्रो पेंस रंग बे जुन्दगी पांसवार हजार के पुराने नोट रखने पर होगी सजा कैबनेट ने पास किया ध्यादेश 31 मार्श के बाद दस पुराने नोट से ज्यादा रखने पर जुन्माने के साथ चार साल तक ही हो सकती है जे राहुल गान्धी ने पेंस से पूछा कि साधार पर लगाई 24,000 की लिमित फिस पचास परिवारों को फाइदा पहुचाने के इलागो ही नोट बंदी नोट बंदी के सिलाफ पटना में आज रेटी का धरना लालो का पीम मोदी से सवाल बताएं पचास दिन में कितने ही लोगों का आया काला धन सामने कैंटू के पास अर्तिस दिन में दूस्टो आ ट्रेन हाचा स्रियाल राजमेर एक्सप्रेस के पंदर डिबे पट्री से उतरे दो याट्रियों की मौत पचास लुग खाए गिरीडी की जमुआ वे सहया प्रखंट दल की प्रसुक्षक की गला रेट कर हत्या पर जनुक शुकायत पर अग्यास लोगों के खिलाफ मामला दर्ज ब्यार में शराब बंदी के बाद जी शराब दिनने का सलसला जारी नवादा में 6 लाग की कीमत की 58 काटिन शराब बरामर पांस ससकर भी गरफ्तार पचना में बॉद धर्म गुरु दलाई लामा बुद्धुस्वती पाथ में पवित्र बोधी मृक्ष का किया और ओपन सीम नितिश कुमार भी रहे मौजू रग्वर सरकार के 2 साल पूरे होने पर विकास पर मना रही है सरकार सीम रग्वर ने कहा 2 साल में सरकार पर जनता का भरोसा बढ़ा परस्टचार मुक्तशासिं सरकार की बड़ी काम्याबी 350 से प्रकाश उत्सक कुले का राची राजभमन में विशेश प्रात्न सभा का आयोजन राजपाल दौबजी गुद्मू और स्रीम रगवर्दास को शामिल और खूटी के तमार से देवडी मंदिर पहुँचे बाचर क्रिकेट कीम के कप्तान महीं रिसिंग धूनी मा की पूझा अचना के साथ लिया सुरवाद यह सफाई अव्यान है सफाई अव्यान आप अंगलाब द्रग माफिया यूमन ट्रफिकिंग उनकी सारी दुनिया फल्फर में तबाह करके रख देए नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जीव पूरवया में मैं हूँ आपके साथ सरूनी श्रवास्तोच मेरा नोडबंदी का आज पचासवा दिन है नोडबंदी के खलाफ पटना के गर्दनी बार्ग में आरजएडी का महा धरना है आजएडी अधर्ष लालु यादव गर्दनी बार्ग में धरने पर बैठे हुए हैं लालु के साथ आजएडी के प्रदेश वंत्यक्ष राम चंद्र पूर्वे भी हैं इसके इलावा सभी जिला मुख्यालियों में आजएडी कारेकरता धरना दे रहे हैं कि नोडबंदी के खिलाफ आजएडी ने महा धरना प्रदर्शन करने का जो कारेकरम रखा है उसमें लालु प्रदर्शन